दोस्तों, हमें वर्तमान में ही अवसर तलाशने हैं, जो आपको मिल रहा है उसी में सर्वश्रेष्ठ का चुनाव करना है और उसी में 100% एफर्ट करके, प्रयास करके आपको अपने लिए एक व्यवस्थित और सबसे उत्तम जो भी जगह आपको मिलती है वहाँ पर आपको सेट होना है। मतलब ये कि वर्तमान में जो कुछ भी वैकेंसीज आ रही हैं, जो चल रही हैं और जिसके लिए विज्ञापन जारी हो चुका है या विज्ञापन जारी होने वाला है, बस वहीं पर आपको फोकस करना है। अभी भविष्य में क्या होने वाला है इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता है। फिलहाल आज की जो हेडलाइन है वो खास तौर से जो अभ्यर्थी प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए इंतजार कर रहे हैं उनके मनोभावों पर और उनकी कामनाओं पर एक तुषारापात ही कह सकते हैं। शिक्षक भर्ती की कोई प्रक्रिया, शिक्षक भर्ती की कोई प्रक्रिया विचाराधीन नहीं। शिक्षकों के इक्यावन हजार चार सौ बयालीस पद खाली, लेकिन कोई भर्ती नहीं होगी। फिलहाल यहाँ पर ये जो खबर आई है तो विधानसभा में बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार संदीप सिंह ने कहा कि जूनियर प्राइमरी पाठशालाओं में सहायक अध्यापकों के इक्यावन हजार चार सौ बयालीस पद रिक्त हैं। टीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए नए पदों का सृजन कर शिक्षक भर्ती परीक्षा कराने का कोई प्रस्ताव या प्रक्रिया विचाराधीन नहीं है। वह विधानसभा में एक सवाल का जवाब दे रहे थे। ये वीडियो आप लोग देखिए।
बेसिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत बच्चों को जो पढ़ाने की व्यवस्था बनाई गई है, मुझे लगता है कि उनके समय में जो शिक्षा की व्यवस्था थी और आज के समय में जो बेसिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत पठन पाठन की व्यवस्था बनाई गई है, उसमें जमीन आसमान का अंतर। कार्य किए जाते थे, केवल पठन पाठन नहीं होता था।
जो पूछा उसके ऊपर बताइए भाई।
मैं के हिसाब से ये पद सृजित किए गए।
जो पूछा पूछा।
आज वर्तमान में जो हमारे पास छात्रों की संख्या है और जो शिक्षकों की संख्या है, संबंध में माननीय सदस्य ने प्रश्न उठाया है, क्योंकि वर्तमान में पहले से दो नियुक्ति के प्रकरण अभी विभाग के अंतर्गत चल रहे हैं और जिन पे माननीय न्यायालय के द्वारा ये प्रकरण दोनों चल रहे हैं, इस पे माननीय न्यायालय का निर्णय आना अभी बचा हुआ है। माननीय न्यायालय का जिस तरह से निर्णय आएगा उस अनुसार इन प्रक्रियाओं को आगे बढ़ाया जाएगा। इसीलिए वर्तमान में कोई नई नियुक्ति की प्रक्रिया अभी विभाग के अंतर्गत विचाराधीन नहीं है और मैंने अपने उत्तर में स्पष्ट कर दिया कि विभाग के अंतर्गत अभी शिक्षकों की।
तो दोस्तों, यहाँ पर चित्रकूट के सपा विधायक अनिल प्रधान ने इस बाबत सवाल उठाया था। कहा था कि जब कोई भर्ती नहीं हो रही है तो लगातार युवाओं को डीएलएड क्यों कराया जा रहा है? यदि शिक्षा मित्रों के सहारे ही व्यवस्था चलानी है तो उनका मानदेय क्यों नहीं बढ़ाया जा रहा है? क्या नई भर्तियाँ की जाएंगी? इसके बाद जो जवाब आया था वो आज के अखबारों में भी है कि अध्यापकों की नई भर्ती प्रक्रिया पर सरकार का जवाब कि पद तो रिक्त हैं लेकिन अभी भर्ती आने के बारे में कोई तैयारी नहीं है। आगे बढ़ते हैं और अगली खबर है यहाँ पर कि प्रारंभिक पात्रता परीक्षा पीईटी से भर रहा सरकार का सिर्फ पेट। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे खबर ये है कि पूरा दलेल तिलक नगर अल्लाहपुर स्थित एक लाज में आयोजित अमर उजाला के संवाद कार्यक्रम यूथ अड्डा में प्रतियोगी छात्रों ने कहा कि पीईटी 2022 के लिए 35 लाख छात्रों ने आवेदन किया था, 27 लाख छात्र उसमें बैठे थे, लेकिन फिलहाल 2022 का परिणाम जारी होने के बाद कोई भी वैकेंसी नहीं आई है। छात्र इस बात पर भी नाराज हैं कि लेखपाल भर्ती परीक्षा में आवेदन के वक्त पीईटी की मेरिट जारी नहीं की गई। परीक्षा के दौरान मेरिट जारी होने में बड़ी संख्या में छात्र जिन्होंने आवेदन किया था वो बाहर रह गए, मतलब जो फाइनल कट ऑफ थी उसके बारे में बात की जा रही है। वैसे भी छात्र इस बात की भी मांग कर रहे हैं लंबे समय से पीईटी 2021 के बारे में और पीईटी 2022 के बारे में भी कि एक जिस प्रकार टीईटी में एक कॉमन कट ऑफ होती है कि 90 अंक या 82 अंक प्राप्त करने वाले जो अभ्यर्थी होते हैं वो किसी भी शिक्षक भर्ती में आवेदन कर सकते हैं, तो यहाँ पर एक कॉमन कट ऑफ की मांग भी की जा रही है, लेकिन फिलहाल अभी उस पर कोई भी आंसर यहाँ पर सही तरीके से नहीं आ पा रहा है, मतलब कोई इसको नोटिस नहीं कर रहा है, क्योंकि प्रक्रिया पहले ही तय हो चुकी थी कि जब पीटी हो जाएगा तो उसका स्कोर कार्ड यूज किया जाएगा और लगभग 15 से 20 गुना अभ्यर्थियों को पदों के सापेक्ष कॉल किया जाएगा, तो उसी के आधार पर ये वैकेंसी में कॉल होती है। हालांकि संख्या तो लगभग 30 गुना के आसपास रहती है, लेकिन सारी बातें इस बात पर भी हैं कि पीटी के बाद जब कोई वैकेंसी आती है तो बहुत सारे अभ्यर्थी जो कि पीटी की तैयारी अगर किसी भी कारण से ढंग से नहीं कर पाते हैं तो बेचारे वो आगे चलकर कहीं पर भी जो अगली वैकेंसी जाती हैं UPSSSC से संबंधित, तो उसमें वो आवेदन नहीं कर पाते हैं या करते भी हैं तो शॉर्ट लिस्ट हो जाते हैं, मतलब बाहर चले जाते हैं, उनको अवसर ही नहीं मिलता है। और यही वजह है कि अभ्यर्थी एक कॉमन कट ऑफ की बात कर रहे हैं। फिलहाल फ्रेंड्स आगे बढ़े तो भारती एयरटेल सभी मोबाइल प्लान की दरें बढ़ाएगी। ये इस बात का भी संकेत है कि आप कोई भी मोबाइल फ़ोन, मतलब किसी भी कंपनी का सिम कार्ड आप यूज करते हो, आपको 2023 में थोड़ा सा जेब आपको अपनी और ढीली करनी पड़ सकती है। ऑलरेडी पहले से ही जो दाम है काफ़ी बढ़ चुके हैं। रिचार्ज के लिए 399 से मामला स्टार्ट हुआ था, आज 750 के आसपास पहुंच चुका है, लेकिन अभी कंपनियों का जो पेट है वो नहीं भर रहा है। और एक कंपनी जो कि सबकी उम्मीदों को पूरा कर सकती थी, बीएसएनएल।
उसकी स्थिति तो 2002 के बाद से 2023 में भी वैसी ही बनी हुई है और उसकी 2G की सेवाएं भी ठीक से काम नहीं करती हैं। 3G, 4G, 5G की तो बात ही छोड़िए। फिलहाल भारती एयरटेल सभी मोबाइल प्लान की दरें बढ़ाएगा। अभी आपने देखा था कि सिम को एक्टिव रखने के लिए जो 99 का प्लान था वो भी बंद कर दिया गया और पहले ये प्लान 45 रुपये का था, फिर 99 किया गया। अब दाम बढ़ते ही जा रहे हैं। मजबूरी होगी कि हो सकता है आगे चलकर लोग जो एक दो सिम चलाते हैं, एक परिवार में तीन चार मोबाइल होता था, वो सीमित हो जाए, एक पर ही आ जाए। इतने पैसे किसके पास हैं कि हर महीने कोई एक हज़ार रुपये का रिचार्ज करवा पाएगा। एनीवे फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और इस बार की फरवरी भी गजब ढा रही है। इस बार की फरवरी 123 सालों में सबसे गर्म रही है। 1901 के बाद फरवरी में ऐसी गर्मी लोगों ने महसूस की है। मामला यहीं पर नहीं ख़त्म होता है, आगे वाले जो महीने हैं मार्च, अप्रैल, मई में भी आपको जो है रिकॉर्ड गर्मी महसूस होगी और बिजली की मांग भी बढ़ेगी, बिजली की दरें भी बढ़ सकती हैं। मतलब स्थितियां तो बिल्कुल भी ठीक ठाक नहीं की जा सकती। ऊपर से अगर गेहूं की जो फसल है उसके लिए फरवरी में जो ठंडक चाहिए वो मौजूद नहीं है, मतलब कि गेहूं की फसल भी ठीक ठाक नहीं होगी तो इसका भी खामियाजा किसान भी भरेंगे और देश भी भरेगा। रेट तो बढ़ना तय है। फिलहाल आफत इस बार की फरवरी 123 वर्षों में सबसे गर्म रही और अगर देखा जाए तो मार्च से मई तक प्रचंड गर्मी करेगी प्रहार। साथ ही साथ बिजली की खपत और दाम बढ़ने के भी हैं आसार। तो फिलहाल मैंने आप लोगों से कहा था कि प्रयास करिए और सक्षम बनिए ताकि कम से कम आप अपना खर्च तो चला सकें। वैसे भी सोशल मीडिया के इस दौर में अगर आप चाहें तो आसानी से मतलब अपनी जेब खर्च निकाल सकते हैं इंटरनेट के माध्यम से। मैं सोच रहा हूं कि मैं कोई एक ऐसी सीरीज चलाऊं जिसके माध्यम से जितने भी छात्र मुझसे जुड़े हुए हैं उनकी कुछ मतलब इनकम हो सके मंथली, और वो कम से कम अपनी और बाकी लोगों की कम से कम आठ से दस हज़ार रुपये महीने वो कमा सकें और आसानी से अपना और अपने परिवार के लिए कुछ अच्छा कर सकें स्टडी के साथ साथ। तो इस पर मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बताऊंगा, अगर उसका पालन करेंगे आप लोग तो आप लोगों की जो पॉकेट मनी है उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। आने वाले समय में ये वीडियोज़ आपको उपलब्ध होंगे, तो इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। क्यों बता रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ कि भैया नहीं करोगे तो Notification नहीं मिलेगा आपको। वैसे भी टेलीग्राम के माध्यम से ही Notification ज़्यादातर पहुँचते हैं, ऐसा मेरा एनालिटिक्स बताता है। और मैं एक बात और भी देखता हूँ कि जो चैनल आजकल सनसनी बनाकर खबरों को सुनाते हैं सिर्फ वहीं पर भी हो जाते हैं। सीधे सपाट लोगों की बातें सुनी नहीं जाती हैं, लेकिन फिर भी सही का साथ मैं नहीं छोड़ूंगा। और यहाँ पर बात करते हैं DSSSB से प्राइमरी और TGT की वैकेंसी आने वाली है। इसके बारे में कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था और आप लोगों को बताया था कि DSSSB से जो वैकेंसी आएगी उसमें RTI के बाद रिक्त सीटों की जानकारी जो प्राप्त हुई है वो आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है। डिटेल्स जानना चाहते हैं तो कल शाम का वीडियो चेक कर लेना। वैसे मैं प्रतिदिन शाम को सात बजे एक वीडियो अपलोड करता हूँ, जो कि यूँ कहिए कि वो आपके लिए एक बहुत ही शानदार वीडियो होता है, उसको आप लोग प्लीज़ वॉच किया करें। मतलब शाम को सात बजे आप लोग एक वीडियो आता है, उसको देख लिया करें। वो वीडियो आपके लिए ज़रूरी होता है, उसमें दैनिक रोजगार समाचार या फिर कोई ऐसी जानकारी रहती है जो आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहती है। DSSSB में जो टीजीटी और प्राइमरी में रिक्त पद आने वाले हैं, how many post are vacant, इसके बारे में जानकारी जो मैंने कल बताई थी, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में दे रहा हूँ, जाकर आप चेक कर सकते हैं। और इसी के साथ आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में दोपहर एक बजे आपका दूसरा वीडियो और शाम सात बजे तीसरा वीडियो अपलोड होगा। तो अगर नोटिफिकेशन ना भी आए तो चेक कर लिया करें। Thank you so much.